हेलो दोस्तों, मैं हूं मीर और आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं एक treasure hunt movie into the blue को, जो 2005 में आई थी। इस मूवी की रेटिंग की बात की जाए तो इसे आईएमडीबी ने 5.9 आउट ऑफ 10 की शानदार रेटिंग दी है और इस मूवी को ऑडियंस ने भी बहुत पसंद किया था। So without wasting much time चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। मूवी की शुरुआत में हम एक प्लेन देखते हैं जो रात के समय समुद्र के ऊपर उड़ रहा है। फिर हम प्लेन के अंदर एक लड़की को देखते हैं जिसके पास एक मशीन गन है। तभी अचानक समुद्र में तूफान आ गया। प्लेन तूफान की चपेट में आकर अपना कंट्रोल खो देता है। पायलट प्लेन को बचाने की बहुत कोशिश करता है लेकिन कोई फायदा नहीं होता और वो प्लेन समुद्र में क्रैश हो जाता है। अब कुछ समय बाद हम एक डाइविंग इंस्ट्रक्टर Jared को देखते हैं। Jared लोगों को स्कूबा डाइविंग सिखाने का जॉब करता है। जब वो पानी से बाहर आया तब किसी बात को लेकर उसकी अपने बॉस से लड़ाई हो गई, इसीलिए वो अपने बॉस को पानी में धक्का दे देता है और वहां से जॉब भी छोड़ देता है। वही दूसरी तरफ हम सैम नाम की एक लड़की को देखते हैं। सैम Jared की गर्लफ्रेंड है और वो एक टूरिस्ट गाइड है जो कुछ लोगों को शार्क के बारे में इंफॉर्मेशन दे रही है। अपने जॉब से वापस आने पर वो Jared को देखती है, वो अपनी पुरानी और खराब बोट को शुरू कर रहा है। सैम Jared से उसकी जॉब के बारे में पूछती है। Jared बताता है उसने जॉब छोड़ दी। फिर वो बताता है कुछ समय पहले समुद्र में तूफान आया था जिसके बाद उसके एक साथी को समुद्र में सोने का एक क्रॉस मिला जिससे वो मालामाल हो गया, इसीलिए अब वो भी खजाना ढूंढने समुद्र में जाएगा। फिर उन्हें पूरी जिंदगी किसी की गुलामी नहीं करनी पड़ेगी और वो आराम से एक अच्छी जिंदगी जी सकेंगे। लेकिन तभी बोट शुरू करते समय उसका निचला हिस्सा टूट जाता है, उसमें Jared का एक पैर फंस गया। सैम उसका पैर बाहर निकाल कर कहती है वो इस टूटी हुई बोट पर Jared के साथ बहुत खुश है। फिर दोनों किस करते हैं। तभी वहाँ बेट्स नाम का एक आदमी एक बड़ी सी बोट लेकर आता है। दरअसल उसे भी कुछ समय पहले खजाना मिला था जिससे उसने एक नई और बड़ी बोट खरीद ली। अब उसका काम समुद्र में ऐसी ही चीजें ढूंढना है जिससे वो बहुत पैसे कमाता है। बेट्स वहाँ Jared को वापस काम पर बुलाने आया था। मतलब Jared पहले बेट्स के साथ काम करता था और उसे ही सोने का क्रॉस मिला, लेकिन Jared कहता है अब उसे किसी के पास नौकरी नहीं करनी। फिर Jared बेट्स को ऑफर देता है कि वो दोनों मिलकर काम कर सकते हैं और जो भी मिलेगा 50-50% बांट लेंगे। लेकिन बेट्स को अपनी कमाई शेयर करने में कोई इंटरेस्ट नहीं, इसीलिए वो मना कर देता है और वहां से चला जाता है। आगे हम देखते हैं Jared और सैम कार से कहीं जा रहे थे। तब Jared कहता है कि वो बेट्स के पास काम नहीं कर सकता क्योंकि वो दूसरों से काम करवाकर खुद अमीर बन गया। सैम कहती है वो Jared के साथ हर हाल में खुश है। भाई ऐसी गर्लफ्रेंड कहाँ मिलती है, कोई मुझे भी बताओ। खैर Jared अपने बचपन के दोस्त ब्राइस को रिसीव करने आया था जो अपनी गर्लफ्रेंड अमेंडा के साथ वहाँ समर वेकेशन पर आया है। Jared और ब्राइस एक दूसरे से मिलकर बहुत खुश होते हैं क्योंकि वो दोनों एक अरसे बाद मिल रहे थे। इसके बाद ब्राइस उन्हें अपने साथ बीच हाउस पर ले जाता है। दरअसल ब्राइस ने एक आदमी को मनी लॉन्ड्रिंग के केस से बचाया था, इसीलिए उसने बहामाज में अपने बीच हाउस पर ब्राइस और उसकी गर्लफ्रेंड को एंजॉय करने भेजा। समुद्र की सैर करने के लिए ब्राइस को एक पर्सनल बोट भी मिली है। Jared बोट देखकर बहुत खुश होता है क्योंकि उसे खजाना ढूंढने के लिए एक अच्छी बोट की ही जरूरत थी।
आगे हम देखते हैं वो चारों बोट से समुद्र में बहुत दूर तक जाते हैं। फिर वो डाइविंग करते हैं। चारों समुद्र के अंदर की दुनिया एंजॉय कर रहे थे। कुछ देर बाद ब्राइस और जेरेड पानी के अंदर मस्ती करते हैं। तब जेरेड के हाथ की घड़ी पानी में गिर गई। तब वहाँ अचानक शार्क आ जाती है, जिसे देखकर ब्राइस काफी डर गया। वो जल्दी से वापस बोट पर चढ़ गया और जेरेड को भी पानी से बाहर आने बोलने लगा। तब जेरेड उस पर हंसता है। दरअसल जेरेड और समुद्र की दोस्ती बहुत पुरानी थी। वो समुद्र के हर एक जीव को समझता था कि कौन कितना खतरनाक है। जेरेड ब्राइस से डाइविंग मास्क मांगता है ताकि वो नीचे जाकर अपनी घड़ी वापस ला सके, क्योंकि सैम ने वो घड़ी उसके बर्थडे पर गिफ्ट की थी, इसीलिए वो उस घड़ी को ऐसे ही जाने नहीं दे सकता। फिर सैम जेरेड को मास्क देती है और जेरेड पानी के नीचे चला जाता है। नीचे जाने के बाद वो अपनी घड़ी ढूंढता है। तब उसे एक बहुत ही कीमती पत्थर मिलता है जिसे जेरेड ऊपर लेकर आया और सबको दिखाया। वो एक बेलास पत्थर था जिसकी मार्केट में अच्छी कीमत मिल जाती। तब सैम ब्राइस और अमेंडा को बताती है कि बहुत पहले एक शिप समुद्र में कहीं खो गया था जिसमें ऐसी बहुत सी कीमती चीजें थी, इसीलिए जेरेड हमेशा ऐसी चीजों को ढूंढता रहता है। फिर जेरेड सबको पानी के नीचे चलने कहता है ताकि वो ऐसी बहुत सी कीमती चीजें ढूंढ सके, लेकिन ब्राइस शार्क की वजह से काफी डरा हुआ था, इसीलिए वो पानी में जाने से मना कर देता है। तब सैम बताती है कि वहाँ व्हाइट टाइगर शार्क है और वो उतनी अग्रेसिव नहीं होती, इसीलिए उसे डरने की कोई जरूरत नहीं। फिर वो चारों पानी के नीचे जाते हैं और पुरानी चीजों को ढूंढने लगते हैं। जो भी चीज उन्हें मिलती वो उसे बोट पर जमा करते। कुछ देर ऐसे ही ढूंढने के बाद जेरेड को पानी के नीचे मिट्टी में दबा हुआ एक चाकू मिलता है जो बहुत पुराना था और वो चाकू सोने का था। जेरेड चाकू को बोट पर लाता है। जेरेड और सैम चाकू को देखकर बहुत खुश होते हैं। वो फिर से पानी में गए और अपनी खोज जारी रखी, लेकिन जेरेड चीजें ढूंढते हुए थोड़ा आगे चला गया। आगे जाने के बाद जेरेड को कुछ लोहे के टुकड़े दिखाई दिए। वो वहां से आगे बढ़ा, तब उसे एक प्लेन दिखाई दिया जो पानी में डूबा हुआ था। ये वही प्लेन है जो हमने मूवी की शुरुआत में देखा था। तूफान की चपेट में आकर वो प्लेन पानी में गिर गया था। जेरेड प्लेन देखने के बाद वापस ऊपर आया और बाकी लोगों को प्लेन की बात बताई। फिर वो चारों उस प्लेन के पास जाते हैं और बाहर से ही उस प्लेन को देखते हैं। तभी अमांडा को प्लेन के पायलट की लाश दिखी, जिसे देखकर वो डर गई और वापस बोट पर चली गई। इसके बाद तीनों प्लेन के अंदर गए। तब उन्हें कुछ पैकेट्स मिले। ब्राइस उनमें से एक पैकेट को चाकू से फाड़ कर देखता है। तब उसमें से व्हाइट पाउडर निकला, मतलब वो ड्रग का पैकेट था। ये देखकर ब्राइस बहुत खुश हो गया। फिर वो प्लेन को अच्छे से चेक करते हैं, तब उन्हें बहुत सारे ड्रग के पैकेट दिखे। फिर वो बोट पर वापस आए। ब्राइस उन पैकेट के बारे में अमेंडा को बताता है। अमेंडा पूछती है प्लेन में कितने पैकेट होंगे। ब्राइस बताता है वो सारा ड्रग मल्टी मिलियन डॉलर का है, जिससे वो एक बड़ा घर लेकर ऐश की जिंदगी जी सकते हैं। लेकिन सैम कहती है वो दस साल के लिए जेल भी जा सकते हैं। ये सुनकर कोई कुछ नहीं कहता। तभी जेरेड को उनकी बोट के पास दूसरी बोट आते दिखाई दी, इसीलिए जेरेड सबको वहां से निकलने कहता है। लेकिन ब्राइस उन पैकेट में से एक पैकेट अपने साथ लेकर ऊपर आ गया। अमेंडा वो पैकेट ब्राइस के हाथ से ले लेती है क्योंकि अमांडा पहले से ड्रग एडिक्ट है। लेकिन सैम वो पैकेट लेकर पानी में फेंकने जाती है। ब्राइस सैम को रोकता है और उसे पैकेट पानी में फेंकने से मना करता है, लेकिन तभी जेरेड उस पैकेट को लेकर चाकू से फाड़ कर सारा ड्रग पानी में फेंक देता है। इसके बाद वो वापस बीच हाउस पर आए। वो पुल में एंजॉय कर रहे थे। तब ब्राइस पूछता है क्या समुद्र में और भी खजाना होगा।
Jared बताता है, समुद्र में तूफ़ान आते रहते हैं, इसीलिए ऐसे बहुत से पुराने शिप तूफ़ान की वजह से पानी में डूब गए और जब भी तूफ़ान आते हैं, वो उन दबे हुए खजाने को अपने साथ बहा कर लाते हैं। ब्राइस कहता है कि उन्हें डायरेक्ट शिप ढूंढना चाहिए। Jared बताता है, समुद्र के कानून के हिसाब से उन्हें खजाने पर क्लेम फ़ाइल करना होता है और खजाने वाले शिप की पहचान करवानी होती है ताकि उस खजाने पर क्लेम कर सके, तभी वो खजाना उनका होगा। लेकिन अगर खजाना मिलने से पहले पुलिस या कोस्ट गार्ड को उस प्लेन के बारे में पता चल गया, तब वो जगह क्राइम सीन बन जाएगी और वो दोबारा उस जगह पर नहीं जा सकेंगे। इसीलिए वो लोग डिसाइड करते हैं कि पहले शिप ढूंढेंगे और खजाने पर क्लेम करेंगे, उसके बाद वो ड्रग वाले प्लेन के बारे में बताएंगे। लेकिन सैम खजाना ढूँढने से मना कर देती है क्योंकि उन्हें खजाना ढूँढने बहुत सारे इक्विपमेंट लगेंगे, जिसके लिए उन्हें पैसों की ज़रूरत होगी। Jared कहता है, ब्राइस इस मिशन का खर्चा उठा लेगा। फिर चारों डिसाइड करते हैं कि ये बात उन चारों के बीच में ही रहेगी और जब तक उन्हें शिप नहीं मिल जाता, तब तक उनमें से कोई भी उस प्लेन के पास भी नहीं जाएगा। आगे हम देखते हैं बोट और बाकी इक्विपमेंट के लिए Jared और ब्राइस एक आदमी के पास गए। वो आदमी उन्हें बोट और बाकी सारी चीज़ें देने मान गया, लेकिन वो कहता है उन सारी चीज़ों के बदले वो तीस हज़ार डॉलर लेगा। तभी ब्राइस Jared से कहता है उसके पास पैसे नहीं है, क्योंकि वो सारा पैसा अपने क्लाइंट से लेने वाला था जिसने उसे समर वेकेशन के लिए बहामास भेजा, लेकिन उसके क्लाइंट ने पैसे देने से मना कर दिया। ये सुनते ही Jared भड़क गया, वो ब्राइस पर चिल्लाने लगता है, क्योंकि Jared को पूरी उम्मीद थी कि इस बार उन्हें खजाना मिल जाएगा, लेकिन ब्राइस की वजह से उनका प्लान फेल हो गया। अब ब्राइस के पास जो बचे हुए पैसे थे, उससे वो कुछ इक्विपमेंट खरीदते हैं और वापस उस समुद्र के एरिया में जाते हैं, जहां उन्हें पिछली बार कुछ कीमती चीज़ें मिली थी। वो सर्च करने वाले एरिया की बाउंड्री बनाते हैं और वहां खोजबीन शुरू करते हैं। तब ब्राइस को शिप के लंगर की मोटी चेन मिलती है, जिसे देखकर ब्राइस और Jared बहुत खुश होते हैं। उन्हें लग रहा था अब उन्हें शिप भी मिल गया। ब्राइस उस चेन को खींचता है, लेकिन वो चेन आधी टूटी हुई थी, मतलब उन्हें सिर्फ़ लंगर की आधी चेन मिली, शिप अब भी उनकी खोज से बाहर था। जब ब्राइस, Jared और सैम शिप खोजने में लगे थे, तब एमेंडा बिना किसी को पता चले उस ड्रग वाले प्लेन के पास गई। एमेंडा की नीयत अब भी उन पैकेट में थी, इसीलिए वो चुपके से प्लेन के अंदर चली गई। लेकिन अंदर जाते ही एमेंडा के ऑक्सीजन सिलेंडर का पाइप कहीं फंसकर टूट गया। उधर Jared कीमती चीज़ें ढूँढने में लगा हुआ था। वो बोट पर आकर ब्राइस से एमेंडा के बारे में पूछता है, लेकिन ब्राइस को लग रहा था एमेंडा Jared के साथ है। तब Jared जल्दी से ब्राइस से ऑक्सीजन टैंक माँगता है और वापस प्लेन की तरफ़ जाता है। Jared को पता था एमेंडा के पास ज़्यादा ऑक्सीजन नहीं बची, इसीलिए वो ऑक्सीजन टैंक लेकर जल्दी से प्लेन के अंदर गया। एमेंडा की ऑक्सीजन सच में खत्म हो गई थी, लेकिन वो प्लेन के उस हिस्से में थी जहां पानी पूरी तरह से नहीं भरा। वो वहां से सांस ले रही थी। तब Jared पूछता है वो प्लेन में क्या कर रही है, क्योंकि उनके बीच डील हुई थी कि उनमें से कोई भी प्लेन के पास नहीं आएगा। एमेंडा बताती है कि उसे Jared कहीं नज़र नहीं आया, इसीलिए उसे लगा कि शायद Jared plane में होगा और वो उसे ढूंढते हुए प्लेन के अंदर आ गई, लेकिन उसने प्लेन की किसी भी चीज को हाथ नहीं लगाया। Jared समझ गया था एमेंडा झूठ बोल रही है, लेकिन वो कुछ नहीं कहता। फिर दोनों वापस बीच हाउस पर आए। आगे हम देखते हैं समुद्र तल से उन्हें जितनी भी कीमती चीजें मिली थी Jared उन सबको साफ करने एक केमिकल में डालता है। जेरेड को उन चीजों में बहुत पुरानी एक गन भी मिली थी। वो देखता है उस गन पर कुछ लिखा हुआ था। वो उसे ध्यान से पढ़ता है। उस पर सिक्स सिम्पर टाइनस लिखा हुआ था। अमेंडा कैथोलिक रोमन स्कूल में पढ़ी थी, इसीलिए वो सबको पढ़कर बताती है कि ये लैटिन रोमन भाषा है, लेकिन उसे भी इसका मतलब नहीं पता। सबको लग रहा था समुद्र में कोई बहुत पुराना रोमन शिप डूबा होगा, लेकिन जेरेड एक बुक खोलता है जो एक समुद्री लुटेरे पर लिखी हुई थी। उस बुक में जेरेड को उसका मतलब मिल गया। जेरेड बताता है वो शिप रोमन नहीं बल्कि अमेरिकन था, क्योंकि अठारह सौ पैंसठ में अब्राहम लिंकन की मौत के बाद जॉन वाइक्स नाम के आदमी ने सिक्स सिम्पर टाइनिस का स्लोगन बोला था, मतलब वो शिप अठारह सौ पैंसठ के बाद का है। इसके बाद सैम केमिकल में से एक चीज निकालती है जो दिखने में एक सिल्वर हॉर्न जैसा है, लेकिन उस पर एक मैप बना हुआ था। वो मैप बहामास आइलैंड का ही है जहां वो इस वक्त है। दरअसल जेरेड को दो सिल्वर गन और एक सिल्वर हॉर्न मिला। फिर उसे कुछ याद आता है और वो वही लुटेरे वाली बुक पढ़ता है। उस लुटेरे का नाम टिलमन थॉमस था, जिसके पास दो सिल्वर गन और एक सिल्वर हॉर्न था, जो पहले किसी राजा का गुलाम था, लेकिन बाद में वो एक लुटेरा बन गया। ब्राइस को लग रहा था जो शिप वो ढूंढ रहे हैं वो किसी लुटेरे का है जिसमें कोई खजाना नहीं होगा, लेकिन जेरेड बताता है वो शिप किसी लुटेरे का नहीं बल्कि एक फ्रेंच व्यापारी का था। उस शिप का नाम जाइफर है जिसे उस लुटेरे ने लूट लिया होगा। उस समय जब जंग छिड़ी थी तब व्यापारी अपनी सारी दौलत लेकर उस शिप से न्यू ऑरलैंड नाम की जगह से भाग रहा था। तभी लुटेरे टिलमैन की नजर उस शिप पर पड़ी होगी और उसने जाइफर शिप को अपने कब्जे में ले लिया। उस शिप में धन दौलत के साथ व्यापारी की बेटी भी थी। लुटेरे टिलमैन को व्यापारी की बेटी से सच्चा प्यार हो गया था, इसीलिए उसने शिप के सारे लोगों को मार दिया और शिप को खजाने के साथ समुद्र में डुबा दिया ताकि फ्रेंच पुलिस शिप के जरिए उन तक पहुंच न सके। उसके बाद टिलमैन और व्यापारी की बेटी हमेशा के लिए साथ रहने लगे। मतलब लुटेरे ने एक लड़की के लिए खजाने से भरा शिप पानी में डुबा दिया। तब ब्राइस पूछता है उस खजाने की कीमत कितनी होगी। जेरेड बताता है अठारह सौ इकसठ में उस खजाने की कीमत 10 मिलियन डॉलर थी, मतलब अभी के समय के हिसाब से उस खजाने की कीमत हजारों मिलियन डॉलर की होगी। आगे हम देखते हैं अगले दिन वो फिर से जायफर शिप को ढूंढने समुद्र में गए। तब जेरेड अमेंडा को बोट पर रहकर दूसरी बोट पर नजर रखने कहता है, क्योंकि उसे पता था ड्रग के लिए अमेंडा की नीयत खराब हो चुकी है। फिर तीनों शिप को ढूंढते हुए समुद्र के तल में गए। कुछ देर ढूंढने के बाद मेटल डिटेक्टर में कुछ संकेत मिलता है। वो वहाँ की मिट्टी हटाते हैं। तब उन्हें बहुत बड़ी तोप मिलती है जो पूरी सोने की है। उधर अमेंडा बोट में अकेली थी। वो बोट की स्क्रीन पर देखकर वहाँ की लोकेशन के कोऑर्डिनेट एक पेपर पर लिख लेती है और उस पेपर को अपने पास रख लेती है। उधर वो उस तोप में एयरबैग लगाकर उसे ऊपर लाने की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन तभी अमेंडा को दूसरी बोट का सायरन सुनाई दिया। उनके पास पुलिस की बोट पहुंच गई जिसे पानी के नीचे तीनों ने भी देख लिया। वही बोट पर अमेंडा टॉपलेस थी। वो पुलिस वालों को उलझाने जानबूझकर खुद को बिना कवर किए उनके सामने वैसे ही खड़ी हो गई। कुछ देर बात करने के बाद एक पुलिस वाला अमेंडा को खुद को कवर करने कहता है। वही दूसरी तरफ पानी के नीचे जेरेड अपनी घड़ी देखता है, मतलब उनकी ऑक्सीजन खत्म होने वाली है, लेकिन वो उस तोप को ऊपर नहीं ले जा सकते।
इसीलिए तीनों जल्दी से एयरबैग की हवा निकाल देते हैं ताकि तोप वापस नीचे गिर जाए, वरना उनके लिए मुसीबतें खड़ी हो जाएगी। एयरबैग की हवा निकालने के बाद तोप तेजी से नीचे गिरने लगी, लेकिन बदकिस्मती से एयरबैग की रस्सी में ब्राइस का हाथ फंस गया और तोप के साथ वो भी तेजी से नीचे चला गया। तोप जैसे ही समुद्र के तल पर गिरी, ब्राइस का हाथ भी तोप के नीचे दब गया। इसीलिए सैम और Jared ब्राइस को बचाने वापस नीचे गए। अब ब्राइस का हाथ बुरी तरह तोप के नीचे दबा हुआ है और उनके पास ऑक्सीजन ना के बराबर बची है। उधर पुलिस वाले बोट की तलाशी ले रहे थे, लेकिन अमेंडा उन्हें अपने साथियों के बारे में नहीं बताती क्योंकि वो फंस सकते थे। वही दूसरी तरफ तीनों की ऑक्सीजन पूरी तरह खत्म हो गई, इसीलिए सैम जल्दी से एयरबैग के अंदर जाकर ऑक्सीजन लेती है और ब्राइस और Jared को माउथ टू माउथ ऑक्सीजन देती है। ऑक्सीजन मिलने के बाद Jared पूरी ताकत लगाकर तोप को उठाता है और सैम ब्राइस को खींचती है। तब ब्राइस का हाथ तोप के नीचे से निकल गया। फिर तीनों जल्दी से बोट पर आए। उनमें से एक पुलिस वाला जिसका नाम रॉय है, वो Jared और सैम का अच्छा दोस्त था। रॉय दोनों को देखकर काफी खुश होता है और बताता है कि उसे पता नहीं था वो बोट Jared की है, वरना वो बिना सर्च किए ही चला जाता। फिर रॉय उन लोगों से कुछ देर बातें करता है और सारे पुलिस वाले वहां से चले जाते हैं। आगे हम देखते हैं गोल्डन तोप मिलने की खुशी में वो पार्टी करने एक नाइट क्लब में गए और खूब इंजॉय किया। अमेंडा जब डांस कर रही थी तब ब्राइस Jared के पास आया और कहा कि गोल्डन तोप के पैसों को बस उन तीनों के बीच में बांटा जाएगा। लेकिन Jared कहता है पहले चार हिस्से करने की बात हुई थी जिसमें से एक हिस्सा अमेंडा का भी है। लेकिन ब्राइस कहता है Jared और सैम उसकी फैमिली जैसे है और वो अमेंडा को अपनी फैमिली का हिस्सा नहीं मानता। तभी वह अमेंडा आ गई। फिर Jared और ब्राइस को अपने साथ डांस करने ले गई। कुछ देर बाद क्लब में Jared को एक पुराना दोस्त मिलता है जिसका नाम डैनी है। डैनी Jared को बताता है कुछ लोग उसके बारे में पूछ रहे थे और वो लोग इस आइलैंड के नहीं लग रहे, उनमें से कुछ गुंडे बदमाश जैसे थे, इसीलिए डैनी Jared को होशियार रहने कहता है। वहीं दूसरी तरफ ब्राइस पार्टी में स्विमिंग पूल से निकलकर अमेंडा को ढूंढता है। तब उसे अमेंडा वहां के ओनर प्रीमो के साथ डांस करते हुए दिखाई देती है। ये देखकर ब्राइस को गुस्सा आ गया, इसीलिए उसकी प्रीमो से लड़ाई हो गई। लेकिन बीच में Jared आकर उनकी लड़ाई छुड़ाता है और ब्राइस को वहां से लेकर चला जाता है। अगले दिन चारों जब समुद्र में डाइविंग कर रहे थे तब दो लोग अपनी बोट से उनकी बोट पर आते हैं। Jared और ब्राइस ने उनकी बोट को देख लिया था, इसीलिए दोनों ऊपर अपनी बोट पर आ गए। वो दोनों आदमी उनकी बोट की तलाशी ले रहे थे। Jared और ब्राइस उनसे लड़ाई करते हैं और उन्हें मारकर अपनी बोट से भगा देते हैं, लेकिन उनमें से एक आदमी की कैप Jared की बोट पर छूट गई। Jared उस कैप को देखता है, कैप पर कुछ लिखा हुआ था। Jared कैप देखकर समझ गया कि वो कौन है। Jared वो कैप लेकर बेट्स के पास जाता है। दरअसल बेट्स के पास काम करने वाले वर्कर्स के पास वैसी ही कैप रहती है। Jared समझ गया कि बेट्स ने ही अपने आदमियों को उनके पीछे लगाया है, इसीलिए वो कैप लेकर बेट्स के पास गया और उसे कैप बताते हुए कहा कि वो उन लोगों से दूर रहे वरना अंजाम बहुत बुरा होगा। लेकिन बेट्स कहता है ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने उसके पास से काम छोड़ दिया, लेकिन बेट्स की दी हुई कैप अब भी उनके पास ही होगी, इसीलिए Jared उस पर इल्जाम नहीं लगा सकता क्योंकि उसने किसी को उनका पीछा करने नहीं भेजा।
Jared को पता था बेट्स झूठ बोल रहा है, लेकिन वो वहाँ से चला जाता है। Jared ब्राइस को बताता है, उन्हें जाइपर शिप को ढूँढने के लिए अच्छी बोट और कुछ महँगे इक्विपमेंट की ज़रूरत है, जिसके लिए उनके पास पैसे नहीं है। तब ब्राइस कहता है, वो चाहे तो प्लेन का सारा ड्रग निकाल कर उसे बेच सकते हैं और उन पैसों से वो एक बड़ी बोट और अच्छे इक्विपमेंट खरीद सकते हैं और उन्हें बस ये काम एक बार करना होगा, फिर वो सारी ज़िंदगी आराम से बैठकर खा सकते हैं। ब्राइस Jared को मनाने की हर तरह की कोशिश कर रहा था। वो कहता है, अगर Jared इसी तरह गरीब रहा तो उसकी गर्लफ्रेंड सैम भी उसे एक दिन छोड़कर चली जाएगी। लेकिन Jared फिर भी नहीं मानता। ब्राइस ये बात अमेंडा को बताता है कि Jared ने उसकी बात नहीं मानी, इसीलिए रात में वो दोनों चुपके से अपनी बोट से ड्रग के पैकेट निकालने गए। अमेंडा को वहाँ की लोकेशन पहले से पता थी। वहाँ पहुँचने के बाद ब्राइस डाइविंग करते हुए प्लेन के अंदर गया और कुछ पैकेट अपने साथ लेकर ऊपर आ गया। अगले दिन अमेंडा और ब्राइस नाइट क्लब के ओनर प्रीमो से मिलने गए, जिससे उसकी लड़ाई हुई थी। वहीं दूसरी तरफ़ Jared अपनी टूटी हुई बोट से पानी निकाल रहा था। तब उसे ब्राइस का कॉल आया, वो उसे कहीं मिलने बुलाता है। Jared ब्राइस की बताई जगह पहुँचा। ब्राइस और अमेंडा भी वही थे और उनके साथ नाइट क्लब का ओनर प्रीमो और उसका बॉस रिवेज भी था। Jared ब्राइस से पूछता है, ये सब क्या चल रहा है? तभी वहाँ एक आदमी वही ड्रग का पैकेट लेकर Jared के सामने रखता है, जो ब्राइस ने प्लेन से निकाले थे। Jared उन पैकेट को देखकर समझ गया कि ब्राइस ने उसके मना करने के बाद भी उन पैकेट को निकाल लिए और अब वो लोग बहुत बड़ी मुसीबत में फंस चुके हैं। दरअसल ब्राइस वो पैकेट उनके पास इसीलिए लेकर गया ताकि उसके बदले वो ब्राइस और Jared को एक बड़ी बोट और महँगे इक्विपमेंट दे सके। लेकिन वो प्लेन प्रीमो के बॉस रिवेस का ही निकलता है। रिवेस कहता है, किसी में इतनी हिम्मत नहीं कि कोई उसका ही माल चुरा कर उसे बेच सके। लेकिन Jared के दोस्त ब्राइस ने ऐसा किया। रिविस को बस अपना डूबा हुआ माल वापस चाहिए और इसके बदले में वो सबको जाने देगा, वरना वो सबको जान से मार देगा। लेकिन Jared कहता है, उनके पास इतने ही पैकेट थे। रिविस को पता था Jared झूठ बोल रहा है। तब रिविस अपनी गन Jared पर तान देता है और बताता है, उस प्लेन में 800 किलो कोकेन है और उसे पूरा माल 12 घंटे के अंदर वापस चाहिए। Jared कहता है, इतना माल निकालने के लिए उनके पास इक्विपमेंट और बोट नहीं है और इन चीज़ों के लिए उन्हें तीस हज़ार डॉलर की ज़रूरत होगी। तब रिविस प्रीमो से Jared को तीस हज़ार डॉलर देने कहता है। प्रीमो Jared को तीस हज़ार डॉलर दे देता है। तब रिविस Jared को धमकाते हुए कहता है, अगर उसे उसका माल वापस नहीं मिला तो वो Jared की गर्लफ्रेंड को जान से मार देगा। आगे हम देखते हैं रियस का एक आदमी अपनी बोट से तीनों को समुद्र किनारे छोड़कर चला गया। तब Jared ब्राइस से लड़ाई करता है क्योंकि उसकी वजह से अब सबकी जान खतरे में है। Jared कहता है, अगर सैम को कुछ भी हुआ तो वो उसे जान से मार देगा। अगले सीन में हम देखते हैं Jared और ब्राइस ने एक बड़ी बोट और सारे इक्विपमेंट हायर कर लिए। अब वो प्लेन से रिविस का कोकेन निकालने जाने वाले हैं, लेकिन सैम उनके साथ जाने से मना कर देती है। वो Jared से कहती है, उसे कोई खजाना नहीं चाहिए, वो उसके साथ अब भी बहुत खुश है। खजाने के चक्कर में वो मुसीबत में फंस चुके हैं, लेकिन अब वो किसी भी मुसीबत में फंसना नहीं चाहती, इसीलिए वो उनके साथ कहीं नहीं जाएगी, चाहे इसके लिए उसे Jared को छोड़ना क्यों ना पड़े। ये बोलकर सैम वहाँ से चली गई और Jared उसे जाते हुए देख रहा था, लेकिन Jared के पास कोई रास्ता नहीं, इसीलिए वो वापस बोट पर चला गया। फिर वो एक जगह जाते हैं, फिर Jared बोट में लगे बड़े से ब्लोअर को स्टार्ट करता है, जिसकी वजह से समुद्र के तल की मिट्टी हट गई। तब उन्हें एक बहुत पुराना शिप मिला, जिसे देखकर वो खुश हो गए। अब वो इक्विपमेंट की मदद से शिप के ऊपर की मिट्टी साफ़ करते हैं और सोना ढूंढते हैं। तब उन्हें एक बहुत बड़ी बेल मिलती है।
Jared जैसे ही उस बेल से मिट्टी हटाता है, तब वो देखता है उस बेल पर जायफर लिखा था। ये देखकर वो बहुत खुश होते हैं, क्योंकि अब वो खजाने मतलब उस तोप पर क्लेम कर सकते हैं। मतलब उन्हें सच में शिप मिल गया, जिसके बारे में जेरेड ने बुक में पढ़ा था। लेकिन उन्हें सबसे पहले रिविस का कोकेन वापस करना है, क्योंकि उन्हें सिर्फ़ बारह घंटों का समय मिला है। इसीलिए वो कोकेन निकालने प्लेन के पास गए। प्लेन के अंदर जाने के बाद वो सारे पैकेट को रस्सी की थैलियों में रखते हैं और उन थैलियों को एक रस्सी से बांधते हैं। तब जेरेड कहता है, वो ऊपर जाकर उस रस्सी को खींचेगा। ये कहकर जेरेड वापस बोट पर आया और अमेंडा कोकेन की थैलियों को बोट की रस्सी पर लटका रही थी। लेकिन तभी वहाँ एक बड़ी शार्क आकर अमेंडा पर हमला कर देती है। जेरेड ऊपर जाकर रस्सी खींचने लीवर प्रेस करता है। तब सारा कोकेन रस्सी में लटक कर बाहर आ गया। लेकिन तभी बोट के माइक पर जेरेड को अमेंडा की ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने की आवाज़ आई। जेरेड पानी में कूदने ही वाला था, लेकिन तभी वो ब्राइस को देखता है। उसने अमेंडा को ऊपर ला लिया। तब जेरेड पानी में उतरकर अमेंडा और ब्राइस को बोट पर लाता है। बोट पर चढ़ते वक्त ब्राइस देखता है, शार्क ने अमेंडा का आधा पैर खा लिया। जेरेड कहता है, उन्हें जल्द से जल्द वहाँ से निकलना होगा। इसीलिए वो लटकी हुई कोकेन को वापस पानी में गिरा देते हैं और वहाँ से निकल जाते हैं। अगले सीन में हम देखते हैं ब्राइस और जेरेड अमेंडा को हॉस्पिटल लेकर आए, लेकिन कुछ देर बाद उन्हें पता चलता है अमेंडा की मौत हो गई। इसीलिए पुलिस ब्राइस से उसकी मौत के बारे में पूछताछ करती है। सैम को पता चलते ही वो भी जेरेड से मिलने हॉस्पिटल आ गई। जेरेड सैम को देखते ही उसे गले मिलता है और उससे माफ़ी माँगता है। आगे हम देखते हैं वो लोग हॉस्पिटल से निकल गए। तब सैम ब्राइस से कहती है, जो कुछ भी हुआ इसमें सिर्फ़ ब्राइस की गलती है, उसकी वजह से ही सब मुसीबत में है और अमेंडा भी मारी गई। लेकिन ब्राइस कहता है, उन्हें इन सब बातों में समय बर्बाद नहीं करना चाहिए और सीधा खजाने पर क्लेम करना चाहिए, वरना वो खजाना किसी और को मिल जाएगा। तभी जेरेड को प्रीमो का कॉल आया। वो कोकेन के बारे में पूछ रहा था। जेरेड बताता है, वो एक बहुत बड़ी मुसीबत में फंस गए, इसीलिए उन्होंने कोकेन नहीं निकाला। तब प्रीमो अपनी गाड़ी लेकर उनकी कार की तरफ़ आता है। जेरेड जल्दी से अपनी कार वहाँ से भगाता है, लेकिन कुछ देर भागने के बाद जेरेड के कार का एक्सीडेंट हो गया। उसने एक लेडी की कार को ठोक दिया, इसीलिए वो लेडी अपनी कार से उतरकर जेरेड से लड़ाई करने लगी। तभी प्रीमो की कार भी पीछे से आ गई, इसीलिए जेरेड अपनी कार में बैठता है और कार को रिवर्स चलाता है। तब उनकी कार का पीछा करते समय प्रीमो की कार का एक्सीडेंट भी हो गया, जिससे जेरेड अपनी कार वहाँ से निकाल लेता है। कुछ दूर जाने के बाद जेरेड कार से उतरता है और ब्राइस से सैम को घर ले जाने कहता है। वो सैम को इसीलिए छोड़कर गया क्योंकि वो नहीं चाहता उसकी वजह से सैम को किसी भी तरह की तकलीफ़ हो। ब्राइस सैम के साथ कार लेकर वहाँ से निकल गया। उधर जेरेड रोड पर जाकर प्रीमो की कार के सामने खड़ा हो गया ताकि वो सैम के पीछे ना जाए। उधर ब्राइस को सैम के घर का रास्ता पता नहीं था, इसीलिए वो सैम से रास्ता पूछता है। लेकिन सैम ब्राइस को बेवकूफ़ बनाती है और कुछ दूरी पर कार रुकवाती है। वो कार से उतरकर सीधा अपने दोस्त रॉय के पास गई, जो एक पुलिस वाला है। ब्राइस ने सैम को रॉय के साथ देख लिया, इसीलिए वो वहाँ से कार लेकर भाग जाता है। सैम रॉय को सब कुछ बताकर उसके साथ चली जाती है। वही दूसरी तरफ़ हम जेरेड को देखते हैं। जेरेड प्रीमो को समुद्र के एक खुफिया जगह पर ले जाता है, जहाँ उसने सोने का चाकू और बहुत सारी कीमती चीज़ें छुपाई थी। वो प्रीमो को सारी कीमती चीज़ें दे देता है। जेरेड बताता है, ये सारी चीज़ें उसके बॉस रिवेस के कोकेन से दस गुना ज़्यादा महँगी है। दरअसल जेरेड चाहता था प्रीमो अपने बॉस को छोड़कर उसका साथ दे। प्रीमो उन कीमती चीज़ों को देखकर खुश होता है और जेरेड की डील मान लेता है।
वही दूसरी तरफ सैम रॉय को पूरी कहानी बताती है। तब रॉय कहता है इसमें बड़े बड़े ऑफिसर मिले हुए होंगे, इसीलिए वो किसी पर भरोसा नहीं कर सकता। फिर वो किसी को कॉल करने कहता है जो सैम की मदद कर सकता है। उधर प्रीमो Jared को अपने बॉस की बोट पर लेकर जाता है, लेकिन वहाँ कोई नहीं रहता। बोट के अंदर का सारा सामान बिखरा हुआ था। प्रीमो और Jared को कुछ समझ नहीं आ रहा था, इसीलिए प्रीमो Jared को नीचे लेटने कहता है और अपनी गन निकालकर बोट को चेक करने अंदर जाता है। लेकिन तभी प्रीमो को पीछे से किसी ने शूट कर दिया, जिससे प्रीमो मारा जाता है। कुछ देर बाद Jared को प्रीमो की आवाज नहीं आती, इसीलिए वो उठकर बोट के कमरे में गया तो वो वहाँ रिविस की लाश देखता है। तभी Jared के सामने बेट्स आकर कहता है रिविस उसका बिजनेस पार्टनर था। फिर बेट्स Jared से कोकेन के बारे में पूछता है। Jared समझ गया था कोकेन का पता मिलते ही बेट्स उसे मार देगा, इसीलिए Jared वहां से भागकर पानी में कूद जाता है। बेट्स के आदमी अपनी स्पीड बोट से कुछ देर Jared को समुद्र में ढूंढते हैं, लेकिन Jared उन्हें चकमा दे देता है। वो उन्हें कहीं नहीं दिखता क्योंकि वो उनकी बोट पर ही लटका हुआ था। तब बेट्स अपने आदमियों को वापस बड़ी बोट पर आने कहता है। वहीं दूसरी तरफ रॉय सैम की मदद करने के बहाने उसे बेट्स के पास ले जाता है। मतलब उनका दोस्त रॉय भी बेट्स से मिला हुआ है। बेट्स को पता था अगर उसने सैम को पकड़ लिया तो Jared उसके पास खुद चल कर आएगा। उधर ब्राइस अपने बीच हाउस पर पहुंचा, तब वहां Jared आता है और सैम के बारे में पूछता है। तब ब्राइस बताता है कि सैम जबरदस्ती कार से उतरकर अपने दोस्त रॉय के पास चली गई। तब Jared ब्राइस के फोन से सैम को कॉल करता है, लेकिन सैम का कॉल बेट्स उठाता है और Jared से कोकेन वाले प्लेन का पता पूछता है। लेकिन Jared कहता है वो खुद उसके साथ जाकर बताएगा कि प्लेन कहाँ है। तब बेट्स कहता है कि Jared को उसके साथ चलने की जरूरत नहीं, वो उससे प्लेन वाली जगह के कोऑर्डिनेट पूछता है और कोकेन मिलने पर वो सैम को जाने देगा। लेकिन Jared कहता है उसे उस कोकेन का 50% हिस्सा चाहिए, तभी वो कोकेन का पता बताएगा। फिर Jared उसे एक जगह मिलने बुलाता है ताकि वहां से दोनों कोकेन तक साथ जाए। तब बेट्स भी मान गया। तभी रॉय जिसने सैम को बेट्स के हवाले किया था वो बेट्स से कहता है उसे जो चाहिए था वो मिल गया, इसीलिए उसे सैम को छोड़ देना चाहिए। लेकिन बेट्स को रॉय की इस बात पर गुस्सा आ गया, इसीलिए वो उसे गोली मार देता है और रॉय मारा जाता है। आगे हम देखते हैं Jared और ब्राइस अपने दोस्त डैनी से मदद लेने जाते हैं। फिर हम सीधा Jared को बेट्स की बोट के पास जाते हुए देखते हैं। Jared जब बेट्स के बोट पर गया तब वो देखता है सैम उसके सामने लेटी हुई है और उसके हाथ पैर बंधे हुए हैं और उसके बाजू में रॉय की लाश पड़ी हुई है। ये देखकर Jared भड़क गया। बेट्स कहता है सैम उसकी जॉब सिक्योरिटी है। फिर वो Jared को कोकेन तक ले जाने कहता है, तभी वो सैम को जाने देगा। तब Jared बेट्स के सामने एक और डील रखता है। वो बेट्स को जायफर शिप के बारे में बता सकता है। अगर बेट्स ने सैम को जाने दिया तो उसे जायफर शिप तक ले जाएगा और उसके खजाने पर क्लेम भी करने देगा। लेकिन बेट्स को Jared की बातों पर यकीन नहीं होता क्योंकि उसने जायफर शिप के बारे में सिर्फ एक बुक में पढ़ा था और उसे लग रहा था जायफर शिप एक कल्पना के अलावा कुछ नहीं, इसीलिए वो Jared को कोकेन की लोकेशन दिखाने अपने साथ ले जाता है। आगे हम देखते हैं Jared बेट्स को प्लेन की सही लोकेशन तक ले जाता है, लेकिन वहां पहले से कुछ पैकेट पानी के ऊपर तैर रहे थे। तब एक आदमी उनमें से एक पैकेट को बेट्स को लाकर देता है। वो पैकेट खाली थे क्योंकि कोकेन पानी में मिल गया। ये देखकर बेट्स Jared से पूछता है ये सब क्या चल रहा है। Jared बताता है ये बेट्स का 50% कोकेन है, जो पानी में बह गया और बाकी का बचा हुआ 50 परसेंट वो खुद जाकर खत्म करेगा। ये बोलकर Jared पानी में कूद गया। तब बैट्स जल्दी से अपने आदमियों को डाइविंग सूट पहनकर पानी में जाने कहता है ताकि Jared बचे हुए कोकेन को नुकसान न पहुंचा सके। वही दूसरी तरफ हम सैम को देखते हैं, उसका हाथ रॉय की बॉडी के हाथ से हथकड़ी से बंधा हुआ था, इसीलिए वो उठकर रॉय की बॉडी को खींचती है। तभी सैम को एक चाकू दिखाई दिया जिससे वो रॉय का हाथ काट देती है और वो रॉय की बॉडी से अलग हो गई। फिर सैम को उस बोट का प्रेशर पाइप दिखाई देता है। सैम उस प्रेशर पाइप को काट देती है जिसके बोट के कुछ लेवर काम करना बंद कर देते हैं। बोट चलाने वाले को लगता है लेवर में कुछ खराबी आ गई, इसीलिए वो चेक करने नीचे गया। तब वो देखता है वहाँ सिर्फ रॉय की बॉडी है जिसका हाथ कटा हुआ है, लेकिन सैम वहाँ नहीं है। तब सैम जल्दी से वहाँ से बाहर निकलकर उस आदमी को वही बंद कर देती है और बोट के ऊपर वाले हिस्से पर जाती है। उधर बैट्स भी अपने आदमियों के पीछे प्लेन की तरफ जा रहा था। बैट्स का आदमी प्लेन के अंदर गया तब उसे पायलट की लाश दिखाई दी, इसीलिए वो वहां से वापस पलट गया। लेकिन वहां पायलट की लाश नहीं बल्कि ब्राइस बैठा था जो लाश बनने की एक्टिंग कर रहा था। ब्राइस उस आदमी के पीछे आता है और उसका ऑक्सीजन पाइप काट देता है जिससे बैट्स का आदमी मारा गया। वही दूसरी तरफ बैट्स का एक आदमी बोट पे से ही नजर रख रहा था। तभी वह Jared का दोस्त डैनी अपनी बोट लेकर आया। वो एक बड़ी फिश दिखाकर कहता है कि वो रात में अपनी वाइफ के साथ इस फिश का मजा ले सकता है, लेकिन वो आदमी डैनी को वहां से जाने कहता है। डैनी बैट्स के आदमी को अपनी बातों में उलझाता है, फिर उसके पैर में तीर मार देता है। उस तीर में एक रस्सी बंधी हुई थी, इसीलिए डैनी उस आदमी को अपने साथ खींचते हुए ले जाता है। उधर समुद्र के तल पर बैट्स अपने दो आदमियों के साथ Jared को ढूंढ रहा था। तभी बैट्स को शिप के कुछ पार्ट्स दिखते हैं और एक बेल भी दिखती है जिस पर जायफर लिखा था। बैट्स उस बेल को देखकर चौंक गया क्योंकि पहले उसे Jared की बातों पर यकीन नहीं हो रहा था। उधर बोट पर जिस आदमी को सैम ने बंद किया था वो दूसरे रास्ते से बाहर आ गया। वो सैम को मारने उसके पीछे भागता है, लेकिन सैम उस आदमी का हाथ बोट के केबिन के दरवाजे में दबा देती है जिससे उसके हाथ से खून निकलने लगा। लेकिन वो जैसे तैसे अपना हाथ निकाल लेता है और फिर से सैम के पीछे भागता है। उधर Jared और ब्राइस प्लेन से बाहर निकलते हैं। तब बैट्स का एक आदमी Jared की तरफ तीर छोड़ता है, लेकिन Jared को बचाने के लिए ब्राइस बीच में आ गया जिसकी वजह से वो तीर ब्राइस को लग गई। तब Jared भी एक तीर से उस आदमी की आंख पर मार देता है जिससे उसकी आंख से खून निकलता है, जिसकी वजह से वहां शार्क आ जाती है और उस आदमी पर हमला कर देती है। अब ब्राइस बुरी तरह घायल हो गया था, इसलिए Jared उसे वापस बोट पर जाने कहता है और वो बैट से लड़ने के लिए खुद वही रुक गया। वही दूसरी तरफ सैम की नजर बोट के पास एक शार्क पर पड़ी। तब उसके दिमाग में एक आइडिया आता है। वो आदमी जैसे ही सैम को ढूंढते हुए वहां आया, सैम पीछे से उस पर हमला करती है। दोनों में कुछ देर लड़ाई हुई, लेकिन सैम उस आदमी को लेकर पानी में कूद गई। पानी में कूदने के बाद वो कैबिन के दरवाजे में फंसे हाथ को जोर से दबाती है जिससे उस आदमी के हाथ से बहुत सारा खून निकलता है। खून देखकर शार्क उस आदमी को अपने साथ लेकर चली गई और सैम वापस बोट पर आ गई। उधर Jared बैट्स को ढूंढते हुए प्लेन के अंदर गया। प्लेन में बैट्स अपना बचा हुआ कोकेन देखने गया था। Jared के प्लेन में जाते ही बैट्स उस पर चाकू से हमला करता है, लेकिन Jared ने उसका हाथ पकड़ लिया। फिर दोनों में कुछ देर हाथापाई होती है। तब Jared बैट्स का ऑक्सीजन पाइप तोड़ देता है।
बेट्स जल्दी से प्लेन के उस हिस्से में भागता है जहां पूरी तरह से पानी नहीं भरा था। वो वहां जाकर सांस लेता है। उधर Jared भी बेट्स के टूटे हुए पाइप से ऑक्सीजन ले रहा था। बेट्स Jared को मारने तीर तैयार कर रहा था। वही Jared बेट्स के जिस ऑक्सीजन सिलेंडर से सांस ले रहा था वो उसे बेट्स की तरफ पलटाता है और उसके नॉब पर किसी चीज से मारता है ताकि सिलेंडर का नॉब खुल जाए। बेट्स ने तीर तैयार कर लिया था, वो बस Jared पर तीर चलाने ही वाला था, लेकिन तभी Jared जोर से नॉब पर मारता है जिससे नॉब खुल गया और Jared जल्दी से प्लेन से बाहर निकल गया। तब सिलेंडर प्रेशर की वजह से बेट्स की तरफ तेजी से गया। बेट्स सिलेंडर से किसी तरह बच तो गया, लेकिन वो सिलेंडर प्लेन के फ्यूल टैंक पर लगा, जिससे वहां एक बहुत बड़ा ब्लास्ट हुआ, जिससे प्लेन के चीथड़े उड़ गए और बेट्स भी बुरी तरह मारा गया। धमाके की आवाज सुनकर सैम Jared को बचाने पानी में कूद गई। फिर सीन शिफ्ट होता है और हम छह हफ्ते बाद का सीन देखते हैं। ब्राइस और डैनी एक बोट पर थे। तभी Jared और सैम पानी से बाहर आए और बोट पर चढ़ गए। फिर वो रस्सी से उस सोने की तोप को ऊपर खींचते हैं। वो तोप ऊपर आती है, लेकिन वैसे ही रस्सी टूट जाती है, इसीलिए तोप वापस पानी में गिर गई। तब Jared कहता है वो अगले दिन फिर से वापस आएंगे और उस तोप को निकाल लेंगे। फिर हम उस तोप को देखते हैं जो नीचे गिर रही थी। तोप जाकर जायफर शिप के ऊपर वाले हिस्से पर लगी, जिससे वहां की लकड़ी से बनी परत टूट गई। तब हम बहुत सारे सोने की बिस्किट देखते हैं जो उस फ्रेंच व्यापारी की थी। तब ब्राइस पानी में कुछ देर ध्यान से देखता है और समुद्र में कूद जाता है। Jared और सैम को समझ नहीं आ रहा था कि ब्राइस बिना मास्क के पानी में क्यों कूद गया। फिर हम उनकी बोट को ऊपर से देखते हैं और हमें ब्राइस की आवाज आती है। वो खुशी से चिल्लाकर बताता है उन्हें खजाना मिल गया, मतलब अब वो बहुत अमीर होने वाले हैं। फिर हम एक फैक्ट देखते हैं जिसमें बताया जाता है कि दुनिया के सभी समुद्र में अब भी लगभग छह बिलियन डॉलर का खजाना होगा जो अब भी किसी को नहीं मिला। और यहीं पर यह मूवी भी खत्म होती है। तो दोस्तों कैसी लगी आपको ये मूवी मुझे comment करके जरूर बताएं। अगर आपको ये मूवी पसंद आई हो तो मैं ऐसी और भी मूवीज एक्सप्लेन कर सकता हूँ। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसी ही अमेजिंग मूवीज के एक्सप्लेनेशन देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगली बार किसी और अमेजिंग मूवी के एक्सप्लेनेशन के साथ। Peace out.